हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। फर्स्ट टाइम विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। फ्री Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड कल के दिन की बात करें, यस, इसी चैनल के ऊपर एक इंपॉर्टेंट लेक्चर अपलोड होने वाला है, तो जरूर रिमाइंडर सेट करके रख लेना। कल का वीडियो गलती से भी मिस नहीं करना है। तो चले दोस्तों, फिलहाल तो अब इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। तो अलग-अलग टॉपिक के ऊपर हम लोग वीडियो यहाँ पे कवर करते ही रहते हैं, ठीक है। एंड इस वीडियो के टॉपिक की अगर हम लोग बात करें दोस्तों, तो ऐसे SHARES की लिस्ट में आप लोगों के सामने यहाँ पे रखना चाहूँगा जहाँ पे आप कह सकते हो कि दो चीज़ें का कॉम्बिनेशन देखने को मिल रहा है। एक कि कंपनी के SHARES अच्छे डिस्काउंट के ऊपर हम लोग को देखने को मिल रहे हैं, टॉप लेवल से कोई तीस परसेंट, कोई चालीस परसेंट, कोई बीस परसेंट, कोई पच्चीस परसेंट यहाँ पे डाउन है, ठीक है, point number one. And point number two की कंपनी के प्रमोटर्स की अगर मैं होल्डिंग की बात करूँ तो सत्तर परसेंट से ज़्यादा की होल्डिंग वहाँ पे हम लोग नज़र आ रही है। सो डेफिनेटली अगर प्रमोटर की होल्डिंग अगर ज़्यादा रहेगी तो वो कोशिश की जाती है कि प्रमोटर वापस कंपनी को टॉप लेवल पे लेके जाने की कोशिश करेंगे, because जितना ज़्यादा शेयर का प्राइस कमबैक करेगा उतना सबसे ज़्यादा बेनिफिट अगर किसी को होगा तो प्रमोटर के ही होगा, क्योंकि seventy percent shares in fact more than that वो अपने पास ही लेकर बैठे हुए हैं। सो डेफिनेटली ऐसे कंपनी से रिलेटेड हम लोग बातचीत इस वीडियो में यहाँ पे करने वाले हैं। डिस्क्लेमर क्लियर कटे, कोई रिकमेंडेशन होता नहीं है। ये मैंने इसके पहले भी कहा है, खरीदना है, बेचना है, होल्ड करना है, एवरेज करना है, आपकी मर्जी। हमारा जो ओवरऑल फोकस होता है, कॉन्सेप्ट होता है, वो बिजनेस ओरिएंटेड होता है। अगर आपको वो बिजनेस अच्छा लगता है तो आप फर्दर उस कंपनी को स्टडी कर सकते हो। ऐसा नहीं कि डिस्काउंट मिल रहा है मतलब किधर भी चले जाओ, ऐसे तो आपको बहुत सारे कंपनियाँ भी मिलेगी। हाँ, बट अगर एक पर्टिकुलर बिजनेस आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है तो फिर आप डिसीजन ले सकते हो कि जाना है कि नहीं जाना है करके, ठीक है। एंड अगर मैं एग्जाम्पल की भी अगर मैं बात करूँ तो इस प्रकार के वीडियो में इसके पहले भी बना चुका हूँ। एंड उनमें से अगर देखा गया चार कंपनियां तो लिटरली हम लोग को कमबैक भी करते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। जैसे कि अगर मैं बात करूँ मुथूट फाइनेंस, मुथूट फाइनेंस आप देख सकते हो दोस्तों, इसके पहले भी कवर किया था कि सेवेंटी परसेंट प्रमोटर की होल्डिंग है, उससे भी ज़्यादा, एंड शेयर अच्छी तरीके से नीचे है। तो आप देख सकते हो टाइम तो लगा, ऑब्वियसली टाइम तो लगेगा ही, ठीक है, बट रिकवर यहाँ पे कर चुका है। बिजनेस अच्छा होना चाहिए। नेक्स्ट अगर हम बात करें इंडिगो की बात की थी तो इंडिगो में भी seventy plus percent promoter holding देखी थी। अभी आप देख सकते हैं स्टॉक कैसे हम लोग को काफ़ी समय तक ऐसे ही फ्लैट चलते हुए देखने को मिल रहा था, अभी टॉप लेवल पे जाते हुए देखने को मिल चुका है। Then एक और एग्जांपल लिया था एवेन्यू सुपरमार्ट का डीमार्ट। डीमार्ट इनफैक्ट अगर देखा गया तो यहाँ पे हम कह सकते हैं आज भी टॉप लेवल से दस परसेंट डाउन ही है, बट येस कमबैक करने के लिए टाइम लगता है, ये चीज़ें देखने को यहाँ पे मिली थी। Then TCS की बात करें तो टीसीएस भी देखा गया तो तभी तीन हज़ार के लेवल के आसपास चलता था, एंड उसके बाद अभी आप देख सकते हो फिलहाल कमबैक करके टॉप पे यहाँ पे आ चुका है। सो डेफिनेटली हम यहाँ पे कह सकते हैं दोस्तों कि ये कंपनी ने रिकवरी की है। हाँ, कुछ कंपनी ऐसी है जिनको रिकवरी के लिए टाइम लग सकता है एंड उन्हीं से रिलेटेड बातचीत अभी इस वीडियो में यहाँ पे होने वाली है। सो स्टार्ट करते पहले कंपनी के साथ जो कि है fine organic. Yes, fine organic की बात करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो ज़बरदस्त परफॉर्मेंस यहाँ पे रहा था। कंपनी ने एक तरफा रिटर्न्स दिखे थे सात सौ आठ सौ परसेंट की रैली यहाँ पे दिखाई थी एंड उसके बाद तो कभी ना कभी तो करेक्शन आना ही था, ये सत्य है, आप सभी लोगों को पता ही है। एंड जैसे ही करेक्शन आ गया आप देख सकते हो स्टॉक आधा हो गया। सो आधा होना मतलब कोई फ्रॉड गड़बड़ धोखेबाजी नहीं है। कंपनी की बैलेंस शीट भी काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है। अठारह सौ करोड़ की रिजर्व है। लॉन्ग टर्म बोरिंग की बात करें तो जीरो है, शॉर्ट टर्म बोरिंग की बात करें तो वो भी जीरो है। कैश एंड कैश इक्विवेलेंट की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो वो भी आप चेकआउट कर सकते हो। लगभग साढ़े नौ सौ करोड़ का कैश देखने को, मतलब स्ट्रॉन्ग बैलेंस शीट वाली कंपनी है। But yes, company mid cap है, पंद्रह हज़ार करोड़ का मार्केट कैप फिलहाल तो नजर आ रहा है। बट इसी चीज़ के चलते बताना चाहूँगा कि करेक्शन जब ऐसे कंपनीज में होते हैं काफ़ी ब्रूटल होते हैं। शेयर होल्डिंग पैटर्न आप देख सकते हो, सेवेंटी फाइव परसेंट प्रमोटर है, पच्चीस परसेंट बचा हुआ है, उसमें से भी पंद्रह परसेंट के आसपास इंस्टीट्यूशंस के पास है एंड पब्लिक 9.77 परसेंट के साथ यहाँ पे चल रही है। सो डिस्काउंट में मिल रहा है, जोर ज़बरदस्ती से निवेश करना काफ़ी पुअर एंड मतलब हम कह सकते हैं कमज़ोर Investor की निशानी होती है। आपको बिजनेस अच्छा लगना चाहिए, इनके बिजनेस मॉडल क्या है इसके ऊपर मैं ऑलरेडी 10 से 15 वीडियोस यहाँ पे बना चुका हूँ, आप मेरे चाहो तो पुराने वीडियोस को यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। तो फाइन ऑर्गेनिक आप चाहो तो उस हिसाब से आप अपने रडार के ऊपर रख लेना। नेक्स्ट है दोस्तों विनाती ऑर्गेनिक। सो ये भी केमिकल सेगमेंट से जुड़ी हुई कंपनी, अगर आप फिलहाल का परफॉर्मेंस देखोगे तो कंपनी टॉप लेवल से अच्छी खासी गिरी है। अभी थोड़ा बहुत हम लोग को आप देख सकते हो रिकवरी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल चुकी है, बट फिर भी अभी भी काफ़ी रिकवरी होना बाकी है। 2500 करोड़ के आसपास के रिजर्व्स नजर आ रहे हैं। लॉन्ग टर्म बोरिंग यहाँ पे भी जीरो नजर आती है। शॉर्ट टर्म बोरिंग चार करोड़, मतलब इतना कुछ बड़ा टेंशन वाला बात है नहीं एंड एक साल के भीतर ही खत्म हो जाएगा। 12 करोड़ का कैश एंड कैश इक्विवेलेंट नजर आ रहा है। ये भी 19 से बीस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप वाली कंपनी, मतलब है तो mid cap company, mid cap company के करेक्शंस बड़े बड़े होते हैं तो उतना झेलना यहाँ पे आना चाहिए। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करेंगे तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं सेवेंटी परसेंट प्लस प्रमोटर नजर आ रहे हैं, सात और चार लगभग अगर कहेंगे ग्यारह और बाकी बचा कुचा मतलब बारह परसेंट इंस्टीट्यूशंस के पास है एंड पब्लिक के पास साढ़े तेरह परसेंट की होल्डिंग देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो डेफिनेटली विनाती ऑर्गेनिक भी आप अपने रडार के ऊपर यहाँ पे सेट करके रख सकते हो। सेम सिचुएशन अगेन कहना चाहूँगा, कोई यहाँ पे रिकमेंडेशन यहाँ पे नहीं है। सो एक केमिकल सेगमेंट से जुड़ी हुई कंपनी है, केमिकल सेगमेंट में ओवरऑल ग्लोबल लेवल पे एक स्लो डाउन देखने को मिल रहा है, तो इसी चीज़ के चलते इन कंपनीज को बहाना मिल गया, एक्सटर्नल इश्यूज के चलते ये कंपनियां नीचे देखने को मिल रही है। सो अगर आपको इनके बिजनेस में इंटरेस्ट है तो डेफिनेटली आप चाहो तो इनको जरूर स्टडी यहाँ पे कर सकते हो। आईबीबी में कंपनी का काफ़ी अच्छा बिजनेस हम लोग को होते हुए देखने को मिल जाता है। नेक्स्ट कंपनी है दोस्तों अल्काइल अमाइंस, ये भी एक केमिकल सेगमेंट से जुड़ी वाली कंपनी है, ठीक है। फार्मा में भी इनका अच्छा योगदान देखने को मिल जाता है। आप देख सकते हैं इनके चार्ट पैटर्न कैसे हम लोग को गिरते हुए देखने को मिले। तो गिरावट इज इक्वल टू एग्जिट, तो ये फॉर्मूला नहीं होता है दोस्तों। जब तक कंपनी के बिजनेस में दम है तब तक आप उस कंपनी का साथ दे सकते हो। अगर आपको लगता है कि ये कंपनी लंबी अवधि में अच्छा कर सकती है तो हाँ, अगर आपको लगता है कि भाई बिजनेस अभी नहीं बढ़ेगा, ग्रोथ एक्सपोनेंशियल ग्रोथ नजर यहाँ पे नहीं आएगी, तो आप इग्नोर कर सकते हो। बट अल्काइल अमाइंस की भी अगर हम लोग बात करेंगे, उमदा कंपनी है, बारह सौ करोड़ के आसपास के रिजर्व्स नजर आ रहे हैं। लॉन्ग टर्म बोरिंग जीरो नजर आ जाता है, शॉर्ट टर्म बोरिंग भी देखेंगे पचास लाख का मतलब कुछ भी नहीं है। कैश एंड कैश इक्विवेलेंट की बात करेंगे तो 30 करोड़ के आसपास का कैश भी देखने को यहाँ पे मिल रहा है। कंपनी के मार्केट कैप की अगर हम लोग बात करेंगे, केवल दस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है। इस कंपनी को पहली बार हम लोगों ने कवर किया था, हज़ार करोड़ का भी मार्केट कैप नहीं था, इतनी छोटी कंपनी थी। सो उसके बाद आप देख सकते हो इतना ज़बरदस्त कई गुना वो भागा। आज इतने करेक्शन के बाद भी दस गुना हम लोगों को ये बढ़ते हुए देखने को मिल चुका है। कॉर्पोरेट एक्शन हुआ है, इसीलिए कंपनी अभी नीचे देखने को यहाँ पे मिल रही है। शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे सेवेंटी प्लस एंड प्लस प्रमोटर के पास है। यहाँ पे इंस्टीट्यूशंस काफ़ी कम नजर आ रहे हैं, ऑलमोस्ट चार परसेंट ही है, बाकी पब्लिक के पास होल्डिंग देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो अमाइंस कंपनी में अगर आपको इंटरेस्ट है तो जरूर इस कंपनी को आप चाहो तो यहाँ पे स्टडी कर सकते हो। इसी के साथ साथ बालाजी अमाइंस भी आप सभी लोगों को पता ही है, हाँ वहाँ पे promoter holding इतना नहीं है, seventy percent plus, but overall अगर देखा गया दोनों कंपनीज का जो परफॉर्मेंस है वो सेम लेवल पे चलते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाता है। चाइना के चलते परेशान हुए थे, वो चीज़ें वहाँ से सस्ती होकर यहाँ पे डंप कर देते तो इनको परेशान यहाँ पे हो रही थी। बीच में हम लोगों ने देखा था जो विदेश में अभी जस्ट भूकंप यहाँ पे हुआ था एंड वहाँ से जो आने वाले जो डंपिंग यहाँ पे होती थी वो रुक चुकी थी, तो इसी एक न्यूज़ के चलते अल्काइल अमाइंस बालाजी अमाइंस में हम लोग को अच्छी तेज़ी देखने को यहाँ पे मिली थी। सो अगर आप चाहो तो इन कंपनीज को भी स्टडी यहाँ पे कर सकते हो। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो H L E Glascoat, yes के ये जो कंपनी आप सभी लोगों को पता ही है, इसका बिजनेस मॉडल काफ़ी यूनिक हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाता है, मतलब ग्लास लाइन इक्विपमेंट में भी है एंड फिल्टर्स एंड ड्रायर्स की अगर इक्विपमेंट की बात करें तो इसमें ये कंपनी हम लोग को काम करते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाती है। सो केमिकल एंड फार्मा ये जो इंडस्ट्री है इनका मतलब बोलते हैं ना काम होगा ही नहीं इनके इक्विपमेंट के बिना। सो, ये दोनों जो सेक्टर है केमिकल एंड फार्मा, ये दोनों हम लोग को लो साइकिल में चल रहे हैं। सो, जब तक ये लो साइकिल में चलेंगे तो कैपेक्स कैसे होगा, कैपेक्स नहीं होगा तो एच एल ए ग्लासकोट को बिजनेस कैसे मिलेगा। तो इसीलिए कंपनी हम लोग को क्या देखने को मिल रही है, टॉप लेवल से अच्छी खासी गिरते हुए देखने को आप मिल चुके हैं। आप देख सकते हैं बड़े बड़े करेक्शन होते हैं भाई, जितना छोटे कंपनीज में जाओगे वहाँ पे ब्रूटल गिरावट देखने को मिलेगी। एक माइक्रो नैनो कैप टाइप की एक कंपनी है, ठीक है, अभी स्मॉल कैप बनते हुए देखने को आप मिल चुके हैं, बट आप देख सकते हैं इतना गिरावट के बाद भी पाँच साल के रिटर्न्स कितने नजर आ रहे हैं, तेरह सौ परसेंट के रिटर्न्स। मतलब आप अंदाज़ा लगाकर देखिए कि क्या रिटर्न्स बने होंगे। बट यही प्रॉब्लम है, जो तेज़ी देखकर निवेश करता है फिर वो बुरी तरीके से फंस जाता है। सो क्या ये कंपनी का बिजनेस खराब है? बिल्कुल भी नहीं, कंपनी का बिजनेस अभी भी अच्छा है। सिर्फ केमिकल और फार्मा में कमबैक कब होगा इसका इंतजार ये कंपनी कर रही है। बट काफ़ी छोटी कंपनी है, रिजर्व्स देखिए केवल 300 करोड़ के रिजर्व्स है। देन लॉन्ग टर्म बोरिंग की बात करें डेढ़ सौ के आसपास है, short term 193 and cash and cash equivalent की बात करेंगे तो 10 का ही कैश देखने को मिल रहा है। तो इससे आपको अंदाजा लग गया होगा कि ये कितनी छोटी कंपनी अभी तो फिलहाल 3000 करोड़ का मार्केट कैप नजर आ रहा है। देन अगर हम लोग बात करेंगे promoter holding ऑलमोस्ट 70 परसेंट, मतलब वही 66 के आसपास देखने को यहाँ पे मिल रही है, बट एक डिसेंट कंपनी है तो इसलिए इसको यहाँ पे कवर किया है। एफ I S D S देखेंगे चार और तीन लगभग सात और आठ परसेंट के आसपास रफली देखने को मिलेंगे। एंड पब्लिक की बात करेंगे तो पच्चीस परसेंट के आसपास की होल्डिंग देखने को यहाँ पे मिल रही है। हाँ ठीक है, अभी वो बच्चों जैसी बात है यार, सर सेवेंटी तो यहाँ पे नहीं है। ओवरऑल कंपनी के बिजनेस को समझिए, काफ़ी इंटरेस्टिंग कंपनी है। अगेन कह रहा हूँ, जब केमिकल एंड फार्मा ये सेक्टर में हम लोग को रिकवरी होते हुए देखने को मिलेगी तो ये कंपनी काफ़ी अच्छा वापस पर परफॉर्मेंस यहाँ पे दिखा सकते हैं, कमबैक कर सकती है। तो इस कॉन्टेक्स्ट में इस कंपनी को यहाँ पे स्टडी करना है। पहले अगर देखा गया तो आप देख सकते हैं, देखिए सेवेंटी परसेंट की होल्डिंग थी, अभी हाल ही में उन्होंने बीच में क्या किया है, थोड़ा बहुत डाइल्यूट यहाँ पे किया है। बट डाइल्यूशन में भी अगर हम लोग देखेंगे तीन और जीरो, तो यहाँ से हम लोग को ये चार और तीन मतलब इंस्टीट्यूशंस के पास ही पैसा जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। ठीक है, वैसे भी अगर पब्लिक के पास भी जाता तो इतना कोई पहाड़ नहीं टूटता, क्योंकि सिक्सटी सिक्स स्टिल प्रमोटर के पास बड़ा होल्डिंग देखने को मिल रहा है। आखिरी कंपनी की बात करेंगे L T T S, yes L N T group की काफ़ी बड़ी दिग्गज कंपनी, बैलेंस शीट एकदम स्ट्रांग है, पी एन एल एकदम जबरदस्त है। ठीक है, मार्केट कैप देखेंगे पचास हज़ार करोड़ का मार्केट कैप देखने को यहाँ पे मिल जाता है। यहाँ पे भी शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे सेवेंटी परसेंट प्लस प्रमोटर के पास है, बारह और पाँच लगभग अगर हम लोग बात करें तो सत्रह एंड बाकी देखा साढ़े सत्रह परसेंट की होल्डिंग इंस्टीट्यूशंस के पास है एंड पब्लिक के पास साढ़े आठ परसेंट की होल्डिंग देखने को यहाँ पे मिल रही है अप्रॉक्सीमेटली। सो एल भी अगर देखा गया तो काफ़ी इंटरेस्टिंग कंपनी ये भी अगर हम लोग कहे तो टॉप लेवल से वापस थोड़ा बहुत नीचे आते हुए देखने को मिला है। बीच में तो एकदम ही ज़बरदस्त नीचे आया था, सो तभी भी मौका दे रहा था वापस। देखिए गिरावट हमेशा मौका होती है, बट ये मौका उन्हीं लोगों की होती है जिनको बिजनेस समझ में आता है। जो बिजनेस को देखते नहीं उनके लिए बस एक प्राइस रहता है, या फिर न्यूज़ देखते हैं, या फिर तेज़ी इस चीज़ के चलते वो निवेश करते हैं, उनके लिए भाई आने वाला जो माहौल रहता है बाजार के हिसाब से वो काफ़ी टफ रहता है। सो अगेन कहना चाहूँगा दोस्तों, कोई रिकमेंडेशन यहाँ पे नहीं था, बिजनेस को देखकर ही आप लोगों ने डिसीजन यहाँ पे लेने होते हैं। सो अगेन कहना चाहूँगा कि ये एजुकेशनल पर्पज से रिलेटेड वीडियो था, बट बताने का मकसद क्या था, ये सारे कंपनी अच्छे डिस्काउंट के ऊपर हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है, जहाँ पे प्रमोटर की होल्डिंग 70% के आसपास देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो उस कॉन्टेक्स्ट में आप चाहो तो इन कंपनीज को स्टडी यहाँ पे कर सकते हो। वैसे लिस्ट निकाली जाए तो ऐसे आपको बहुत सारे और भी कंपनियां देखने को यहाँ पे मिल जाएंगी। ये कुछ चार पांच कंपनियां मैंने आप लोगों के सामने यहाँ पे रखी हुई है। सो आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो चाहो तो लाइक एंड शेयर कर सकते हो। मिलते हैं कल, तब तक के लिए बाय बाय।